ओम शांति। ये हमारी थर्टी एट्थ मुरली है, सेवनटीन्थ नवंबर 1969। फर्श से अर्श पर जाने की युक्तियाँ। तो मुरली में काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट बातें हैं और हम इनको कुछ कीवर्ड्स की हेल्प से याद रखेंगे और देखेंगे कि बाबा ने इनके बारे में क्या कहा है। बाबा ने कहा कि प्रैक्टिस और अटेंशन पर ध्यान देने की आवश्यकता है। बाबा ने कहा कि Baapdada को गिफ्ट देना भी है और Baapdada के लिए गिफ्ट खुद बनना भी है। तो ये गिफ्ट बनने वाली बात है, ये बहुत इंटरेस्टिंग है और पहली बार हमने पढ़ा इस मुरली में ये, तो इसको हम देखेंगे। और बाबा ने कहा जो गिफ्ट फिर तैयार हो जाती है तो विश्व के शोकेस में रखी जाती है, तो वो हम देखेंगे। इसके बाद बाबा ने कहा कि दो बातें याद रखनी है जो भी भट्टी में आए हुए अधर कुमार हैं, अट्रैक्टिव और एक्टिव बनना है। तो अट्रैक्टिव यानी हर्षित बनना है, तो हर्षित बनने की काफ़ी डिटेल और डेप्थ बाबा ने बताई है कि तन मन से हर्षित होने का क्या मीनिंग है। और एक्टिव होने की भी बाबा ने बहुत सारी बातें बताई हैं, तो उसमें तीन निशानियां मुख्य बताई हैं, वो हम तीनों बातें देखेंगे। इसके अलावा इजी एंड एवर रेडी रहना है। और बाबा ने कहा कि कई बच्चे पूछते हैं कि प्रभाव कब निकलेगा, प्रभावित प्रभाव क्यों नहीं निकलता अभी। तो बाबा ने कहा कि जब प्रभावित होना छोड़ देंगे तो प्रभाव निकलेगा। तो दिस इज लाइक, तो these keywords we will discuss in detail, okay. तो यहाँ भट्टी में किस लिए आए हो, इसमें कितने क्वेश्चंस हैं, अराउंड थर्टी क्वेश्चंस हैं इसमें, काफ़ी क्वेश्चंस हैं ये भी। तो भट्टी में किस लिए आए हो? देह में रहते विदेही हो रहने के अभ्यास के लिए। जब से यहाँ पाँव रखते हो तब से यह स्थिति होनी चाहिए। जो लक्ष्य रखा जाता है उसको पूर्ण करने के लिए अभ्यास और अटेंशन चाहिए। Baapdada हर एक को नई बात के लिए ही बुलाते हैं। अधर कुमारों को विशेष इसीलिए बुलाया है, पहले जो अपना पहले तो अपना जो गृहस्थ व्यवहार बनाया है उसमें जो उल्टी सीढ़ी चढ़ी है उस उल्टी सीढ़ी से नीचे उतरने के लिए बुलाया है, और उल्टी सीढ़ी से उतारकर फिर किसमें चढ़ना है, फर्श अर्श से फर्श पर और फिर फर्श से अर्श पर। तो उल्टी सीढ़ी का कुछ ना कुछ जो ज्ञान रहता है उस ज्ञान से अज्ञानी बनाने के लिए और जो सत्य ज्ञान है उनकी पहचान देकर शान स्वरूप बनाने के लिए बुलाया है।
ये वाला एक्सप्रेशन भगवत गीता में भी है कि कृष्ण अर्जुन से कहते हैं कि तुमने जो कुछ पढ़ा, सुना, देखा है वो सब भूल जाओ। तो बाबा ये कह रहे हैं कि उस ज्ञान से अज्ञानी बनाने के लिए बुलाया है। पहले उतारना है फिर चढ़ाना है। जब तक पूरे उतरे नहीं हैं तो चढ़ भी नहीं सकते। सभी बातों में अपने को उतारने के लिए तैयार हो। तो ये एक बहुत अच्छा क्वेश्चन है और डीप क्वेश्चन है। जो भी हमने उल्टी बातें सीखी हुई हैं दुनिया में, धर्म के बारे में, जीवन के बारे में, क्या उन सब बातों को भूलने के लिए हम तैयार हैं? And do we really know कि कितनी बड़ी सीढ़ी से उतरना है, उल्टी सीढ़ी कितनी लंबी है। तो ज्ञान में आने के बाद ऐसा नहीं है कि एकदम से हम जो सारा पुराना जीवन है सब भूल जाते हैं। वो उल्टी सीढ़ी जो चढ़े थे वो धीरे धीरे उतरते हैं। तो यही प्रोसेस चलता रहता है। तो अभी तक जो पुरुषार्थ किया है उसमें समझते हो कि पूरी ही सीढ़ी उतरे हैं कि कुछ अभी तक उतर रहे हो। पूरी जब उतर जाएंगे तो फिर चढ़ने में देरी नहीं लगेगी, लेकिन उतरते उतरते कहाँ ना कहाँ ठहर जाते हो। तुम विजुअलाइज कर सकते हैं कि एक सीढ़ी है दुनिया की जिसमें उल्टे चढ़े हुए थे और धीरे धीरे उसमें से उतर रहे हैं, और ये फिर हमें वहाँ से उतर के दूसरी सीढ़ी पे चढ़ना भी है। तो आप समझा किस लक्ष्य से बुलाया है? तिरसठ जन्मों में जो कुछ उल्टी सीढ़ी चढ़े हो वह पूरी ही उतरनी पड़े, फिर चढ़ना भी है। तो उतरना सहज है व चढ़ना सहज है? उतरना सहज है, <laughs> उतरना भी मुश्किल है। तो बाबा इसलिए पूछ रहे हैं क्योंकि उतरना तो जनरली कहीं भी इजी होता है। आप कहीं भी चढ़ेंगे सीढ़ी पे तो मुश्किल होगा, उतरना तो आसान होगा। तो बाबा कह रहे हैं कि अब तुम जो उल्टे चढ़ गए हो वहाँ से उतरना तो आसान होना चाहिए ना। तो अभी आप जो पुरुषार्थ कर रहे हो वह उतर कर चढ़ने का कर रहे हो या सिर्फ चढ़ने का कर रहे हो? तो आप ये देखिए क्वेश्चन ये काफ़ी अच्छा है। उतर कर चढ़ने का कर रहे हो या सिर्फ चढ़ने का, राइट? तो ये दोनों प्रोसेस इंपॉर्टेंट है। यानी जो उल्टी कंडीशनिंग हो रखी है, पहले डी कंडीशनिंग करनी है और फिर ये रीकंडीशनिंग करनी है। तो कुछ मिटा रहे हो, कुछ बना रहे हो, दोनों काम चलता है ना। आपको मालूम है लास्ट पौड़ी या सीढ़ी कौन सी उतरनी है, तो इस देह के भान को छोड़ देना है।
जैसे कोई शरीर के वस्त्र उतारते हो तो कितना सहज उतारते हो, वैसे ही यह शरीर रूपी वस्त्र भी सहज उतार सको और सहज ही समय पर धारण कर सको, तो किसको यह अभ्यास पूर्ण रीति से सीखना है। लेकिन कोई कोई का यह देह अभिमान क्यों नहीं टूटता है? यह देह का चोला क्यों सहज नहीं उतरता है? ये सभी भाई बहनों का प्रश्न होगा जो भी राजयोग का अभ्यास करते हैं, और उसका आंसर काफ़ी ये अच्छा आंसर है। उसको थोड़ा ध्यान से समझना है कि इसका अप्लाइड मीनिंग क्या है। जिसका वस्त्र तंग या टाइट होता है तो उतार नहीं सकते हैं, यह भी ऐसे ही है। कोई ना कोई संस्कारों में अगर यह देह का वस्त्र चिपका हुआ है, अर्थात तंग टाइट है, तब उतरता नहीं है। तो यहाँ पे हमारा आंसर निकल कर आया, किसमें उलझा हुआ ये वस्त्र? संस्कारों में, राइट। नहीं तो उतारना चढ़ाना व या देह रूपी वस्त्र छोड़ना और धारणा करना बहुत सहज है। जैसे कि स्थूल वस्त्र उतारना और पहनना सहज होता है, तो यही देखना है कि यह देह रूपी वस्त्र किस संस्कार से लटका हुआ है। तो इस मुरली का ये बहुत इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, जो कि हम जब भी योग भट्टी में जाते हैं या योग भट्टी करते हैं तो हमें इस पर फोकस करना है। जब सभी संस्कारों से न्यारे हो जाएंगे तो फिर अवस्था भी न्यारी हो जाएगी। इसीलिए Baapdada भी कई बार समझाते हैं कि सभी बातों में इजी रहो। जब खुद सभी में इजी रहेंगे तो सभी कार्य भी इजी होंगे। अपने को टाइट करने से कार्य में भी टाइटनेस आ जाती है। वैसे तो जो इतने समय से पुरुषार्थ में चलने वाले हैं उन्हों को अब बहुत ही कर्तव्य में न्यारापन आना ही चाहिए। अभी इस भट्टी में जो भी टाइटनेस है वह भी, और जो कुछ उल्टी सीढ़ी की पौड़ियाँ रही हुई हैं वह उतरना भी, और फिर लिफ्ट में चढ़ना भी।
लेकिन लिफ्ट में बैठने के लिए क्या करना पड़ेगा? लिफ्ट में कौन बैठ सकेंगे? देखो कितना इंटरेस्टिंग है, बाबा सारी बातों को कैसे जोड़ देते हैं। ये कितना आसान है, बाबा का प्यार है। बाबा कह रहे हैं अब सीढ़ी चढ़ना नहीं है, लिफ्ट में बैठना है, क्योंकि बाबा को पता है थक गए हैं ना, तो अब लिफ्ट में चढ़ाएंगे। लेकिन <laughs> उसके लिए क्या करेंगे? तो बाप के लिए सारी दुनिया में लायक बच्चे ही श्रेष्ठ सौगात हैं। तो बाबा कितनी ऊंची नज़र से बच्चों को देखते हैं। तो देखो कितनी बढ़िया बात कही बाबा ने कि लिफ्ट में चढ़ने के लिए बाप की गिफ्ट बनना, और फिर जो कुछ है वह भी गिफ्ट में देना पड़ेगा। गिफ्ट देनी भी पड़ेगी और बाप की गिफ्ट बनना भी पड़ेगा। तो इस बात को आप अपनी बुद्धि में भी गिफ्ट बना के रख लें और याद रखें आप कि बाबा का कितना प्यार है बच्चों से। बाबा क्या चाहते हैं कि बच्चे ही गिफ्ट बन जाएं, तो तब लिफ्ट में बैठ सकेंगे। समझा? जगदीश भाई जी बड़े बहुत एम्फेसाइज करते थे ऐसी बातों पर, समझा। तो आप सोचिए कि हमने क्या समझा। तो अभी देखना है, दोनों काम किए हैं, गिफ्ट भी दी है और गिफ्ट बने भी हैं। गिफ्ट को बहुत संभाला जाता है और गिफ्ट को शोकेस में सजा कर रखते हैं। जैसी जैसी गिफ्ट वैसे वैसे शोकेस में आगे आगे रखते हैं। आप सभी भी अपने आप को ऐसी गिफ्ट बनाओ जो लिफ्ट भी मिल जाए और इस सृष्टि के शोकेस में सभी से आगे आ जाओ। तो गिफ्ट बनने के से क्या होगा? गिफ्ट बनने से तो लिफ्ट मिल जाएगी और शोकेस में आ जाएंगे, राइट? तो शोकेस में सभी से आगे रहने के लिए अधर कुमारों को दो विशेष बातों का ध्यान रखना पड़ेगा। शोकेस में चीज़ जो रखी जाती है उसमें क्या विशेषता होती है? तो Baba is just an amazing story teller कि सारी बातों को एक कहानी की तरह बता दिया फटाफट से। अब शोकेस में जो चीज़ रखी जाएगी वो कैसी होगी? एक तो अपने आप को अट्रैक्टिव बनाना पड़ेगा और दूसरा एक्टिव। यह दोनों विशेषताएं खास अधर कुमारों को अपने में भरनी है। यह दोनों गुण आ जाएंगे तो फिर और कुछ रहेगा नहीं। कहाँ कहाँ एक्टिव बनने में कमी देखने में आती है, तो इस भट्टी से विशेष कौन सी छाप लगाकर जाएंगे?
तो ये बाबा का ऑब्जर्वेशन है। अब यहाँ एक्टिव का मीनिंग क्या है, क्या हम सोच रहे हैं इसके बारे में? भाग दौड़, जल्दी जल्दी सारे काम करना या क्या? देखते हैं। यही दो शब्द सुनाया, अट्रैक्टिव और एक्टिव। अगर यह छाप लगाकर जाएंगे तो आपकी एक्टिविटी भी बदली होगी। जितनी जितनी यह छाप या ठप्पा पक्का लगाकर जाएंगे उतनी एक्टिविटी भी पक्की और बदली हुई देखने में आएगी। अगर ठप्पा कुछ ढीला लगाकर जाएंगे तो एक्टिविटी में चेंज नहीं देखने में आएगी। तो यह तो सुना था ना कि भट्टी में आना अर्थात अपना रंग रूप दोनों बदलना है। ये बात भी आप नोट कर सकते हैं। भट्टी के जो पॉइंट्स हैं सारे हम नोट कर रहे हैं। भट्टी में जो चीज़ आती है उनकी जो बुराई होती है वह गल जाती है। जो असली रूप है, असली जो कर्तव्य है वह यहाँ से लेकर के जाना। तो कौन सा रूप है, क्या बदलेंगे? अभी रंग बदलते रहते हैं, फिर एक ही पक्का रंग चढ़ जाएगा जिसके ऊपर और कोई रंग नहीं चढ़ सकता, और जिस रंग को कोई मिटा नहीं सके और ना मिट सके, ना और कोई रंग चढ़ सके। तो सभी बातों में एक्टिव होना है। अब एक्टिव का क्या मीनिंग है ये हम थोड़ा देख लेते हैं। जैसा समय जैसी सर्विस उसमें एवर रेडी। कोई भी कार्य आता है तो एक्टिव जो होता है उस कार्य को शीघ्र ही समझकर सफलता को प्राप्त कर लेता है। जो एक्टिव नहीं होते तो पहले कार्य को सोचते रहते हैं, सोचते सोचते समय भी गंवाएंगे, सफलता भी नहीं होगी। तो एक्टिव अर्थात एवर रेडी, और वह हर कार्य को परख भी लेगा, उसमें जुट भी जाएगा और सफलता भी पा लेगा। तीन बातें उसमें होंगी। तो तीन बातें बाबा ने बताई हैं। कोई भी सर्विस जो दी गई है हमें, उसको परखना, उसमें जुट जाना और उसमें सफलता पाना। क्योंकि सिर्फ परखा और जुटे नहीं तो एक्शन नहीं लिया, लेकिन जुटे और तरीके से नहीं जुड़े तो सफलता नहीं मिलेगी। तो आइडेंट उसको आइडेंटिफाई करना है, उसमें इन्वॉल्व होना है और सक्सेस। तो फिर जिसमें भारीपन होता है उनको एक्टिव नहीं कहा जाता। पुरुषार्थ में भारी, अपने संस्कारों में भारी, उनको एक्टिव नहीं कहा जाएगा। एक्टिव जो होगा वह एवर रेडी और इजी होगा। तो इसको हम याद रख सकते हैं।
खुद इजी बनने से सब कार्य भी इजी, पुरुषार्थ भी इजी हो जाता है। खुद इजी नहीं बनते तो पुरुषार्थ और सर्विस दोनों इजी नहीं होती, मुश्किलातों का सामना करना पड़ता है। सर्विस मुश्किल नहीं, लेकिन अपने संस्कार, अपनी कमजोरियां मुश्किल के रूप में देखने में आती हैं। पुरुषार्थ भी मुश्किल नहीं, अपनी कमजोरियां मुश्किल बना देती हैं। नहीं तो कोई को सहज, कोई को मुश्किलात, मुश्किल क्यों भासता? अगर मुश्किल ही है तो सभी को सभी बातें मुश्किल हो, लेकिन वही बात कोई को मुश्किल, कोई को सहज क्यों? तो अपनी ही कमजोरियां मुश्किलात के रूप में आती हैं। इसीलिए यह दो बातें धारण करनी है। इस पे भी हम विचार कर सकते हैं, ये अच्छा पॉइंट है। तो अट्रैक्टिव भी तब बन सकेंगे जब अपने में पहले अपने में विशेषताएं होंगी। आकर्षित बनने के लिए हर्षित भी रहना पड़ेगा। अब हर्षित का क्या मीनिंग है? हर्षित का मतलब सिर्फ एक बाहर से चेहरे पे मुस्कुराहट रखने की बात नहीं है, इसका एक डीपर मीनिंग है। हर्षित का अर्थ ही है अतीन्द्रिय सुख में झूमना, ज्ञान को सुमिरन करके हर्षित होना। अब ये यहाँ पे इम्पोर्टेंट बात है, इसमें योग की भी बात आ गई और ज्ञान की भी बात आ गई, तो दोनों ही बातें इम्पोर्टेंट हैं। ज्ञान को सुमिरन करके हर्षित होना, अव्यक्त स्थिति का अनुभव करते अतीन्द्रिय सुख में आना, इसको कहा जाता है हर्षित। हर्षित भी मन से और तन से दोनों से होता है। ऐसा जो हर्षित होता है वही आकर्षित होता है। प्रकृति और माया के अधीन न होकर दोनों को अधीन करना चाहिए, क्योंकि मन हर्षित नहीं होगा तो उसका कारण माया है, और तन हर्षित नहीं होगा तो उसका कारण प्रकृति है। तो प्रकृति और माया दोनों को अधीन कर लेंगे तो दोनों ही बातें कवर हो जाएंगी। तो जितना अधिकार प्राप्त करेंगे उतना प्रकृति और लोगों द्वारा सत्कार होगा। तो सत्कार करना कराने के लिए क्या करना पड़ेगा? तो अधीनपन छोड़कर अपना अधिकार रखो, अधिकार रखने से अधिकारी बनेंगे। तो बाबा ने कहा कि अपनी ही रचना के अधीन बन जाते हैं, अपनी ही रचना के अधीन बन जाते हैं, मीनिंग अपनी ही रचना अर्थात संकल्पों के अधीन हो जाते हैं।
तो लौकिक रचना से अधीन बनते हो, वैसे ही अब भी अपनी रचना संकल्पों के अधीन बन जाते हो, अपनी रचना कर्मेंद्रियों के भी अधीन बन जाते हो। संकल्प भी हमारी रचना है और हमारी कर्मेंद्रियां भी हमारी रचना है। तो ये दो बातें आ जाती हैं। अधीन बनने से ही अपना जन्म से अधिकार खो देते हो। तो अपने आप से पूछो कि बच्चा बना और पवित्रता, सुख शांति का अधिकार प्राप्त किया। फिर यह जो कहते हो कि कब प्रभाव निकलेगा, यह प्रभाव भी क्यों नहीं निकलता, उसका कारण क्या? क्योंकि अब तक कई बातों में खुद ही प्रभावित होते रहते हो, तो जो खुद प्रभावित होता रहता है उनका प्रभाव नहीं निकलता। तो प्रभावित चाहते, प्रभाव चाहते हो तो इन सभी बातों से प्रभावित नहीं होना। फिर देखो कितना जल्दी प्रभाव निकलता है। अपनी एक्टिविटी से अंदाज़ा निकाल सकते हो। ऐसा सौभाग्य सारे कल्प में एक ही बार मिलता है। सतयुग में भी लौकिक बाप के साथ रहेंगे, पारलौकिक बाप के साथ नहीं। चौरासी जन्मों में कितना श्रृंगार किया होगा, भिन्न भिन्न प्रकार के बहुत श्रृंगार किए। Baapdada का स्नेह यही है कि बच्चों को श्रृंगार कर शोकेस में सृष्टि के सामने लाएं। जब सभी संपूर्ण बनकर शोकेस अर्थात विश्व के सामने आएंगे तो कितने सजे हुए होंगे। तो सतयुग का श्रृंगार नहीं, लेकिन गुणों के गहने धारण करने हैं। राइट। तो ये बहुत अच्छी सी छोटी सी प्यारी सी मुरली हमने देखी। इसमें कीवर्ड्स मेन यही है, आपको याद रखना है। इसका आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं तो आपको याद रहेगा, और डायरी में भी नोट कर सकते हैं। तो जिस लक्ष्य से आते हैं उसके लिए प्रैक्टिस की जाती है, अटेंशन रखा जाता है, गिफ्ट बनना भी है, गिफ्ट देना भी है, और गिफ्ट बनेंगे तो फिर लिफ्ट मिलेगी सीढ़ी चढ़ने के लिए, और अच्छी गिफ्ट बनेंगे तो शोकेस में रखा जाएगा। अट्रैक्टिव बनना है तन से भी और मन से भी। तन से अर्थात प्रकृति को अधीन, मन से अर्थात माया को अधीन, और हर्षित रह सकेंगे ज्ञान के सिमरन से, अव्यक्त स्थिति से और अतीन्द्रिय सुख की स्थिति से। और तीन बातों में एक्टिव बनना है, परखना है सेवा को, जुट जाना है और सफलता पानी है, और संस्कारों में इजी बनना है, एवर रेडी रहना है और प्रभावित नहीं होना है, तब प्रभाव निकलेगा। तो ये सारी बातें हम याद रखेंगे।
इसके अलावा आपका कोई भी इनपुट इसमें है, क्योंकि कई बार ये होता है कि अलग-अलग लोगों का मुरली पढ़ने का फोकस अलग-अलग होता है। आपको ऐसा लगता है कि कोई बात ऐसी है इस मुरली में जो हमने फोकस नहीं की और इम्पोर्टेंट है, तो आप उसे बता सकते हैं, तो इससे बाकी लोगों का भी ध्यान उस पर जा सकता है। और कोई ऐसी बात है कि जिसको हमें ज़्यादा डिटेल में डिस्कस करना चाहिए था, वो भी आप इंडिकेट कर सकते हैं। इसके अलावा if you have any suggestion, any feedback you can give us so that we can further improve upon it. Okay, Om Shanti.